हेलो बच्चों, प्रश्न है, परमात्मा के बारे में लेखक क्या कहते हैं? वो निराकार है, साकार है, केवल शब्द है, केवल वाणी है। निराकार यानी कि जिसका कोई आकार ना हो, यानी हम प्रभु को देख ना पाए, समझ ना पाए, उनका कोई आकार ना हो। साकार मतलब जिसका कोई आकार हो, जिनको जैसे मूर्त रूप हम देख पाते हैं, तो वो साकार ईश्वर कहलाते हैं। तो जो लेखक थे वो परमात्मा को निराकार मानते थे, यानी कि एक तरह से वो सोचते थे निर्गुण संप्रदाय कह सकते हो, या फिर जिनका कोई आकार नहीं होता उनको मानते थे। तो ऑप्शन ए इसका क्या हो जाएगा? राइट।